Good morning children, बच्चो अपनी हिंदी की कारेपत्रिका लेक्याओ और उसका पेज नमबर 16 निकालो कल हमने पेज नमबर 15 किया था, आज हम अपनी हिंदी की वगभोग का पेज नमबर 16 करेंगे परेश और मेला जो पाठ है उसकी कारेपत्रिका, पेज नमबर 16 यह हैं हमारा page number 16, अब हम करेंगे page number 16, तो question number 3, चित्रो को उनके नाम से मिलाओ, आपको question number 3 यह जो exercise है वो क्या है, आपको कुछ pictures दी हुई है, और नीचे क्या दिये हुए है, उनके name दिये हुए है, नीचे उनके नाम दिये हुए है, तो आपको simple देखना है कि कौन सी picture का नाम कहा लिखा हुआ है और उसको line draw करके match करना है देखो हम पहले नाम पढ़ लेते हैं बेलन, जलेवी, केला, पेड, सेब, रेलगड़ी ये दो होगे नाम और उपर है हमारी चित्र तो सबसे पहला चित्र किसका है हाँ ये है सेब अब देखो कहा लिखा हुआ है सेब बेलन, जलेवी, केला, पेड सेब ये रहा सेब तो ये हम मिला देंगे सेब से अब बाकी के जो तीन है केला, रेल, जलेवी आपको यहाँ ढूणने है और उन से मैच कला रहा है लाइन ड्रो करके ये हो गए हमारी एक्सराइज नमबर 3, एक्सराइज 4 हम अभी नहीं करेंगे क्योंकि ये एक और अनेक वाला कॉंसेप्ट है तो जब मैं आपको एक अनेक वाला कॉंसेप्ट समझाएगी तब ये वाली एक्सराइज करेंगे, अब आते हैं now, coming in the exercise number 5, next exercise है हमारी number 5, यानि की 5 number, फल के नाम के आगे सही लगाओ, आपको कुछ नीचे नेम्स दिये हुए हैं, और उनके आगे एक एक बॉक्स दिया हुए है, तो उन नाम को पढ़कर उन में से जो भी फल है, यानि की फूट है, उसके नाम के आगे हमें सही का sign लगाना है, तो देखो, first क्या है, सेब, यह क्या है, एक फल है, हाँ, सबको पता है, सेब, apple fruit होता है, तो हम लगा देंगे, सही का निशान, now, next is, जलेबी, जलेबी एक fruit होता है, no, तो हम इसके box में कुछ ने करेंगे, खाली छोड़ देंगे, next, करेला, करेला, यह क vegetable है, यानि की सबजी, इसको भी हम खाली छोड़ देंगे, next, केला, केला, क्या केला एक fruit है, yes, केला एक फल है, इसको हम खाते हैं, तो इसके नाम क्या हागे लगाएंगे, सही का निशान, next, पेडा, पेडा, पेडा क्या है, fruit और vegetable, no, पेडा है, एक sweets, यानि की मिठाई, हमे इसके box में कुछ नहीं करना है, क्योंकि ये fruit नहीं है, next, बेला, बेला क्या है, fruit और vegetable, हाँ, बेला तो एक girl है, इसका मतलब इसमें सिर्फ दो ही fruit थे, सेव और केला, ये हो गई है हमारी exercise number 3 and 5th,